नमस्कार, तो आपको पता है 17 मार्च 2024 को जो था वो कंडक्ट किया गया था हाई कोर्ट का PAPER. HIGH COURT CLERK/Proof Reader का exam था वो कंडक्ट किया गया था। उसके हम सेक्शन वाइज जो है वो डिस्कशन कर रहे हैं और डिटेल से डिस्कस कर रहे हैं। HPGK का एक सेक्शन हमने डिस्कस कर लिया था जहां पर हमने अप टू 45 क्वेश्चन तक जो था वो डिस्कस कर लिए थे। आज हम 46 क्वेश्चन नंबर से जो है डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, पहला सेक्शन नहीं देखा है तो उसको देख लेना, डिटेल से डिस्कस किया है, आने वाले एग्जाम्स में हेल्प मिल सके उस हिसाब से जो है हम क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं which republic fought for Kauravas in Mahabharata war. तो वो देखिए महाभारत में बोलते हैं कि किसने जो था वो कौरवों के लिए लड़ाई इनमें से की थी। अगर हम महाभारत की बात करते हैं तो महाभारत में जो त्रिगर्त यानी कि प्राचीन काल में जो कांगड़ा रियासत अभी जो है ना उसको प्राचीन काल में त्रिगर्त कहा जाता था, ये जो था वो कौरवों की ओर से लड़ी थी। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं कि किस तरह से पूरी कहानी यहाँ पर है तो आपको पता होना चाहिए त्रिगर्त जो कि अभी कांगड़ा है, प्रेजेंट टाइम में कांगड़ा है, उसको त्रिगर्त पहले कहा जाता था। इसकी राजधानी जो था वो नगरकोट में होती थी, इसे भीमनगर भी या फिर भीमकोट भी जो था वो कहा जाता था। सुशर्मा चंद्र जो था वो यहाँ के राजा थे, सुशर्मा जिनको कहते थे। अब उन्हीं के द्वारा जो था वो क्या किया गया था, वहाँ पर जाकर कौरवों का साथ जो था वो दिया गया था। यहाँ से ही अगला क्वेश्चन जो है वो लिंक होगा। तो अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं राजा Susharma Chandra was brother in law of. तो बोलते हैं राजा सुशर्मा चंद्र जो था वो किसके ब्रदर इन लॉ थे। अब राजा सुशर्मा चंद्र की बात करें कि अगर ये किसके ब्रदर इन लॉ थे तो ये दुर्योधन के ब्रदर इन लॉ थे। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सुशर्मा चंद्र के बारे में देखो ये कहा जाता है कि सुशर्मा जो था ये कांगड़ा के राजा थे और महाभारत में इन्होंने कौरवों का साथ जो था वो दिया था। दुर्योधन की जो पत्नी थी भानुमति, उसके जो था ये भाई हुआ करते थे सुशर्मा चंद्र, तो ये कहा जाता है। तो ब्रदर इन लॉ ही जो है ये हुए इस हिसाब से। अगर आंसर की में कोई चेंज होता है ऑप्शन में तो उसको हम ठीक कर लेंगे। अब हम बात करते हैं त्रिगर्त की। त्रिगर्त का मेंशन जो है हमें महाभारत में देखने को मिलता है, पुराणों में भी इसका मेंशन देखने को मिलता है। कलहन के द्वारा जो राजतरंगिनी लिखी गई है, राजतरंगिनी में भी जो है उसका मेंशन देखने को मिलता है। पाणिनि के द्वारा अपनी अष्टाध्यायी ग्रंथ में जो है वो त्रिगर्त को जो है वो आयुधा आयुधा जीवी संघ कहकर जो है वो कहा गया है या फिर लिखा गया है इसको इस तरह से। अब राजा सुशर्मा थे जिन्होंने कौरवों का पक्ष यहाँ पर लिया था। अगर हम बात करते हैं कि कांगड़ा की कहानी में जो है वो किस किस तरह से यात्री आए, तो यहाँ पर जो है वो अलग अलग यात्री आए, परंतु जो exam में क्वेश्चन पूछा गया है बहुत बार वो विलियम मूरक्राफ्ट के बारे में पूछा गया है। लगभग 1820 में जो था वो विलियम मूरक्राफ्ट ने यहाँ की यात्रा जो था वो की थी। यहाँ पर अटैक भी हुए, जैसे कि महमूद गजनवी ने यहाँ पर 1009 ईस्वी में जो था वो अटैक किया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने 1337 पर कांगड़ा किले पर अटैक कर दिया। फिरोज शाह तुगलक ने 1365 पर यहाँ पर अटैक कर दिया। कोई राजा ऐसे भी हुए जिन्होंने अटैक यहाँ पर किया, वो जो था वो यहाँ की किताबों को लूट कर ले गए। जैसे कि फिरोज शाह तुगलक के बारे में कहा जाता है कि उसने कांगड़ा के ऊपर अटैक किया, ज्वालामंगी ज्वालामुखी मंदिर जो था वो उसको लूटा और वहाँ से 1300 ग्रंथों को उठाकर अपने साथ जो था वो ले गया था और उनका ट्रांसलेशन भी उसने करवाया था। फारसी में बात में चलकर जो था वो उनका ट्रांसलेशन जो था वो करवाया गया था, ये जो है वो कहा जाता है।
ठीक है, तो ये सारी बातें ध्यान रखनी। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं, 48 में बोलते हैं Bushahr state in Rampur was established by. तो रामपुर बुशहर की स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी? तो रामपुर बुशहर की स्थापना मैंने जितनी बार भी हम हमने ये पढ़ा है कि रामपुर बुशहर की स्थापना किसने की थी, तो हमने पढ़ा है कि प्रद्युमन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। प्रद्युमन तो ऑप्शन में दिया ही नहीं गया है। देखो प्रद्युमन जो था वो श्री कृष्ण के पुत्र थे, भगवान लॉर्ड श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण जो है वो ऑप्शन बी इसका सही आंसर मान के चलेंगे। अगर हम बात करते हैं बुशहर रियासत की, तो बुशहर रियासत की स्थापना प्रद्युमन के द्वारा की गई थी, जो श्री कृष्ण के पुत्र जो है वो माने जाते हैं। और यहाँ पर इसकी कैपिटल कब कब शिफ्ट हुई वो हम इसके साथ जब भी पढ़े हैं वो हर बार हमने पढ़ा है, इसको लिंक करके क्वेश्चन भी उसका आगे पूछा गया है रिलेट करके ही। आगे देखिए क्या बोलते हैं अगले क्वेश्चन में, फिर हम डिटेल से डिस्कस करते हैं बुशहर के बारे में। बोलते हैं who shifted the capital capital his who shifted his capital from Sarahan to Rampur. तो बोलते हैं कि किसने अपनी कैपिटल जो था वो बुशहर की कैपिटल यानी कि सराहन से रामपुर को जो था वो शिफ्ट की थी। अगर हम बात करें सराहन से रामपुर को किसके द्वारा शिफ्ट की गई थी, तो वो यहाँ के राजा थे राजा राम सिंह, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। राजा राम सिंह के द्वारा ये कैपिटल जो था वो शिफ्ट की गई थी। बुशहर की जो राजधानी थी ना वो कामरू में हुआ करती थी। यहाँ के एक राजा हुए चतर सिंह। चतर सिंह के द्वारा क्या किया गया, अपनी राजधानी शिफ्ट कर दी गई, कामरू से शिफ्ट की गई और सराहन में जो था वो स्थापित कर दी गई। बाद में चलकर सराहन से भी राजधानी को उठाया गया और सराहन से राजधानी को उठाकर रामपुर में बना दिया गया और ये राजा राम सिंह के द्वारा जो था वो किया गया था। बुशहर रियासत के बारे में एक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी तक आपको याद भी हो गया होगा वो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में। अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था ना, तो बुशहर रियासत के जो शासक थे ना, इन्होंने अंग्रेजों का साथ देने से जो था वो इनकार कर दिया था। इन्होंने अंग्रेजों का साथ देने से इनकार कर दिया था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। और उसी तरह हम देखेंगे कि इनके खिलाफ एक्शन भी लेना चाहा राजा शमशेर सिंह उस टाइम हुआ करते थे, परंतु ब्रिटिशर्स के पास उस टाइम आर्मी की थोड़ी सी कमी थी, फोर्सेज उनके पास अवेलेबल नहीं थी, तो वो एक्शन भी इनके खिलाफ नहीं ले पाए थे उस टाइम। और इस रियासत के अंतिम शासक जो है वो राजा पदम सिंह जो है वो हुए। राजा पदम सिंह का नाम आपने ध्यान रखना है। शिमला शिमला डिस्ट्रिक्ट जो प्रेजेंट टाइम है वहीं पर जो है ये बुशहर रियासत जो है वो पड़ती है। यहाँ के एक शासक हैं जिनको अजानुबाहु भी कहा जाता है, तो राजा केहरी सिंह है जिनको अजानुबाहु के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं Sirmaur was plundered by Timur in. तो सिरमौर को तैमूर के द्वारा जो था वो कब प्लंडर्ड किया गया था, कब जीत लिया गया था। अगर हम देखें सिरमौर के सिरमौर के कौन से शासक उस टाइम हुआ करते थे और सिरमौर को कब प्लंडर्ड किया गया था, तो वो लगभग लगभग thirteen ninety eight ninety nine के आसपास जो था वो किया गया था। कब किया गया था? Thirteen ninety eight thirteen ninety nine के आसपास। किसने किया था? तैमूर के द्वारा जो था वो किया गया था। पूरी बात समझेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे।
देखिए, ये 1398-99 की बात रही जब तैमूर के द्वारा प्लंडर किया गया। तैमूर के अटैक के बारे में हम बात करते हैं तो 1398 में जो था वो मंगोल्स के, जो मंगोल्स के द्वारा जो था वो कांगड़ा को इन्वेड किया गया था और इनके जो लीडर थे ना वो तैमूर लंग थे। ये तैमूर लंग थे, इनके द्वारा इन्वेड किया गया, कांगड़ा को इन्वेड किया गया। फिर उसके बाद इन्होंने क्या किया, जो राजा ऑफ कांगड़ा उस टाइम हुआ करते थे वो मेघचंद जो था वो हुआ करते थे। प्लेन एरियाज़ को तो ये ईजिली जो था कैप्चर कर पाए थे, परंतु अपर तक नहीं पहुंच पाए थे। उसके बाद इन्होंने जो था वो क्या किया, हिंडूर को जो है वो थोड़ा सा अपने कैप्चर में लेना चाहा, परंतु हिंडूर के शासक ने क्या किया था, हिंडूर जो कि प्रेजेंट टाइम में नालागढ़ है, हिंडूर के शासक ने जो था वो तैमूर की सहायता करनी चाहिए और तैमूर की सहायता इसलिए करनी चाहिए ताकि तैमूर जो है वो हिंडूर रियासत को ना लूटे, नालागढ़ को ना लूटे। और हुआ वैसा ही, उन्होंने सहायता की और उसके बदले उनकी रियासत को नहीं लूटा गया। तो आलमचंद उस टाइम हिंडूर के शासक जो था वो हुआ करते थे। उसके बाद बारी आती है सिरमौर की। सिरमौर को जो है वो लूटा गया, सिरमौर के साथ साथ नूरपुर को जो भी था वो लूटा गया या फिर इन्वेड किया गया, प्लंडर किया गया और इसका विद्रोह जो है वो किया गया रतनचंद के द्वारा। रतनचंद उस टाइम शासक हुआ करते थे जिनके द्वारा इसका विद्रोह विरोध जो था वो किया गया था। ये आपने ध्यान रखना है। तो ये सारा कॉन्सेप्ट आपने क्लियर कर दिया कि किस किस के ऊपर अटैक किया गया, कौन कौन कांगड़ा का राजा हुआ करता था, कौन कौन जो था वो उस टाइम सिरमा, अगर हम बात करते हैं हिंडूर की तो हिंडूर का क्या स्टेटस रहा, उसको लूटा गया नहीं लूटा गया, आलमचंद वहाँ के शासक थे, सिरमौर के बारे में जितनी जानकारी मिलती है वो भी हमने जान ली। फिरोज शाह तुगलक के बारे में भी सिरमौर का किसी तरह का क्वेश्चन जो है वो लिंक करके पूछा जा सकता है। फिरोज शाह तुगलक ने जो था वो कब सिरमौर को अपनी जागीर जो था वो बनाया था, तो फिरोज शाह तुगलक ने जो था वो थर्टीन सेवेंटी नाइन में, थर्टीन सेवेंटी नाइन में फिरोज शाह तुगलक ने जो था वो सिरमौर को अपनी जागीर जो था वो बना लिया गया था। और उस टाइम सिरमौर के राजा कौन हुआ करते थे, तो राजा भगत प्रकाश जो था वो उस टाइम सिरमौर के राजा जो था वो हुआ करते थे। ये भी आपने ध्यान रखना है कि कौन उस टाइम जो था वो वहाँ के शासक जो था वो हुआ करते थे। ठीक है जी, तो इतने क्वेश्चन आपने याद रख लिए यहाँ से, वो काफ़ी है इतना यहाँ से याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर बोलते हैं Amar Singh Thapa of Nepal tried to capture Kangra fort in 1805-1809 but under the treaty of Jwalamukhi he had to surrender it to. तो बोलते हैं कि अमर सिंह थापा जिसने ये चाहा था कि वो जो है वो क्या करेगा, कांगड़ा को जो है वो कांगड़ा को जो है वो अपने अधीन ही रखेगा। 1805 से 1809 के बीच में उसके द्वारा अटैक किया गया था, परंतु ज्वालामुखी की संधि होती है, ये ज्वालामुखी की संधि 1809 में होती है, आपको ध्यान होना चाहिए। इस संधि के तहत क्या हुआ था, इस संधि, संधि के तहत जो था वो क्या हुआ था, जो नेपाल का ये शासक था ना अमर सिंह थापा, इसको जो था वो जो कांगड़ा के ऊपर उसने कैप्चर कर रखा था वो छोड़ना पड़ा था महाराजा रणजीत सिंह के साथ संधि करके। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। पूरी बात किस तरह से है, पूरी बात, बात इस तरह से है कि होता इस तरह से है कि संसार चंद जो था वो कांगड़ा का शासक जो था वो बनता है। संसार चंद जैसे ही कांगड़ा का शासक बनता है वो क्या करता है, वो बड़ी ही लूटपाट जो है वो पड़ोसी शासकों के साथ जो है वो करता है, जैसे कि बिलासपुर हो गया, सिरमौर हो गया और भी छोटी मोटी रियासतें जो थी उनके साथ वो करता है। संसार चंद ने जो था वो सेवनटीन में बिलासपुर पर आक्रमण किया और बिलासपुर का ये जो आक्रमण था ना 1794 का, इसी के कारण जो है वो माना जाता है कि संसार चंद बाद में चलकर ख़त्म भी हो गया। अब बिलासपुर ने क्या किया, बिलासपुर ने जो था वो अमर सिंह थापा को जो था वो बुला लिया। अमर सिंह थापा नेपाल से बुलाया गया कि आप आओ यहाँ पर आकर संसार चंद के ऊपर अटैक करो और हम आपकी सहायता जो है वो करेंगे। कहा जाता है कि गोरखाओं की जो सेना थी ना अमर सिंह थापा के तहत, ये इतनी बेरहमी के साथ अटैक करती थी कि ये नहीं देखती थी कि जानवर को काटा जा रहा है या इंसान को काटा जा रहा है, जो भी रास्ते में आता था उसको ये काट देते थे। ठीक है, तो इतनी बेरहमी की बेरहमी के साथ जो था वो इन्होंने अटैक किया। महलमोरिया में जो था वो बड़ा युद्ध होता है ज़बरदस्त। महलमोरिया जो कि प्रेजेंट टाइम में जो है वो हमीरपुर में जो है वो पड़ता है, वहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त युद्ध इनके बीच में होता है और युद्ध होने के बावजूद संसार चंद को वहाँ से भागना पड़ता है। अपने किले में जाकर वो शरण लेता है। काफ़ी टाइम तक वो अपने किले में छुपा रहता है। जब वहाँ पर उसका राशन भी ख़त्म होने लग जाता है, मतलब खाने के लिए भी चीज़ें नहीं बचती, तो वो महाराजा संसार चंद के पास अपने भाई को भेजता है और एक संधि के लिए जो है वो हस्ताक्षर किए जाते हैं, जिसको ट्रीटी ऑफ ज्वालामुखी, ज्वालामुखी की संधि कहा जाता है। 1809 में संधि के ऊपर हस्ताक्षर होते हैं और अमर सिंह थापा को छोड़ना पड़ा था और महाराजा रणजीत सिंह के अधीन जो था ये बाद में चलकर आ गया था। काफ़ी लंबी कहानी है इसकी। संसार चंद की मृत्यु कब हुई ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो 1824 के आसपास जो था वो इसकी मृत्यु जो था वो हो गई थी, ये आपने ध्यान रखना है। महाराजा संसार चंद को कांगड़ा किले देना पड़ा था और किले के साथ साथ 66 गांव जो था वो रणजीत सिंह को देने पड़े थे फिर ट्रीटी में। अगले क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं after getting defeated by at the hands of Maharaja Sansar Chand, where did Gorkhas commander Amar Singh Thapa take shelter after banishing the Bhagal ruler. देखो क्वेश्चन में कहा जाता है कि जब महाराजा संसार चंद से भी जो था वो गोरखाओं को हारना पड़ा तो गोरखाओं ने उसके बाद जो था वो कहाँ पर जाकर शरण ली थी, अमर सिंह थापा ने कहाँ पर जाकर शरण ली थी भागल के रूलर को बैनिश करने के बाद। देखो इनके द्वारा कहाँ पर शरण ली गई थी, इनके द्वारा अर्की में शरण ली गई थी। अर्की में जो था वो इनके द्वारा अपना शेल्टर या फिर कैपिटल जो था वो बना ली गई थी रहने के लिए। वहाँ पर इन्होंने रहना जो था वो पसंद किया था और वहीं पर जो था ये रहे भी थे, काफ़ी टाइम तक रहे वहाँ पर। अब देखो पूरी बात इस तरह से है कि 1809 में जो था वो भागल रियासत के राणा हुआ करते थे जगत सिंह, इनको वहाँ से भगा दिया गया और अर्की में जो था वो गोरखाओं के द्वारा कब्जा कर लिया गया। वहाँ पर ये रहने लगे और अमर सिंह थापा ने अपने बेटे रणजौर सिंह, जिसका नाम रणजौर सिंह था, उसको सिरमौर पर आक्रमण करने के लिए जो था वो भेज दिया था। राजा करम प्रकाश जो था वो सिरमौर के राजा हुआ करते थे। इन्होंने भाग कर अपनी जान जो था वो बचाई थी और उसके बाद जो था वो नाहन और जातक किले में जो था वो गोरखाओं का कब्जा जो था वो हो गया था। 1810 में जो था वो गोरखाओं ने हिंडूर, जुब्बल इन क्षेत्रों पर जो था वो अपना आक्रमण जो था वो या फिर अपना कब्जा जो था वो कर लिया था। अमर सिंह थापा ने जो था बुसहर रियासत पर जो था वो 1811 में जो था वो आक्रमण किया था और अमर सिंह थापा 1813 में जो था वो रामपुर में रहा और 1813 तक रामपुर में रहा था। उसके बाद फिर से ये जो था वो अर्की ही में ही जो था वो रहने लगा था। कुछ टाइम तक के लिए ये रामपुर में रहा था, परंतु फिर से उसको अर्की आना पड़ा था। अब ये भी कहा जाता है कि गोरखा जब यहाँ पर रह रहे थे तो उनकी शिकायत ब्रिटिशर्स के साथ होने लगी जाकर, तो ब्रिटिशर्स के साथ इनकी नहीं बनी। ब्रिटिशर्स के साथ नहीं बनी, परिणाम स्वरूप क्या हुआ, एक संधि होती है जिसको संगौली की संधि जो है वो कहा जाता है। ये संगौली की संधि जो होती है ना, इस संधि के अकॉर्डिंग क्या किया जाता है कि इनको यहाँ से निकाल दिया जाता है और नेपाल का रास्ता जो है वो क्लियर कर दिया जाता है इनके लिए, और ये वहाँ पर जाकर जो है वो फिर रहते हैं। बीच में जब ब्रिटिशर्स के साथ इनका युद्ध होता है तो इनको भारी क्षति भी जो है वो पहुँचती है, जैसे कि भक्ति सिंह थापा जो है वो मारा जाता है, जो कि बड़ा ही बहादुर इनका कमांडर था एक। भक्ति सिंह थापा की मृत्यु जो था वो मल्लौन के किले में जो था वो हुई थी। और इस तरह से इनकी सेनाएं भी कमज़ोर पड़ गई जब बड़े बड़े लीडर इनके मारे गए, और लगभग फिर संगौली की संधि हुई और वो यहाँ से छोड़कर जो था वो चले गए थे। ये ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं who led Dhami Prajamandal movement. तो बोलते हैं कि धामी प्रजामंडल मूवमेंट जो था वो उसको किसने लीड जो था वो किया था। अगर हम बात करें धामी प्रजामंडल मूवमेंट की, कि इसको किसके द्वारा सॉरी किसके द्वारा जो था वो लीड किया गया था धामी प्रजामंडल मूवमेंट को, तो इसको जो था वो लीड किया गया था। और देखो अगर हम बात करते हैं ना धामी प्रजामंडल मूवमेंट की या फिर धामी रियासती प्रजामंडल जो बनाया गया था उसके बारे में, तो उसको जो था वो किसके द्वारा लीड किया गया था। वैसे तो भागमल सहोटा के द्वारा जो था वो उसको लीड किया लीड किया गया था, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। परंतु उसके बाद आपको ध्यान रखना है कि पहले तो धामी प्रेम प्रचारणी सभा होती थी जो 1937 में बनी थी, जिसको बाद में चलकर 1939 में जो था वो 1939 में धामी रियासती प्रजामंडल जो था वो बना दिया गया था। और धामी रियासती प्रजामंडल जो था ना, इसने जो था वो कुछ डिमांड्स रखी थी, इनको जो था वो लीड कर रहे थे पंडित पंडित सीताराम, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। पंडित सीताराम जो था वो उन डिमांड्स को जो है वो लीड कर रहे थे। इन डिमांड्स में मुख्य डिमांड्स क्या क्या थी कि बेगार को जो है वो समाप्त किया जाए, लैंड रेवेन्यू को जो है वो कम किया जाए और धामी जो प्रजामंडल है ना उसकी रियासत उसकी स्थापना जो है वो की जाए। ये जो था वो डिमांड्स रखी गई थी। और ये डिमांड्स रखी किसके सामने गई थी, तो ये जो राणा वहाँ के हुआ करते थे दिलीप सिंह धामी के, उनके सामने जो था वो रखी गई थी ताकि उनकी डिमांड्स को जो है वो माना जाए और उनको कोई दिक्कत ना जो है वो बाद में चलकर आए। धामी रियासत की अगर हम थोड़ी सी बात कर ही लें यहाँ पर कि इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, पूरी कहानी जो है वो किस तरह से है, तो आपको पता होना चाहिए कि धामी रियासत के बारे में क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसकी स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी, गोविंद पाल के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। इसकी राजधानी कहाँ पर होती थी, ये भी क्वेश्चन में जो है वो exam में पूछा गया है। धामी की धामी रियासत की स्थापना हल्लोग में जो था वो हुआ करती थी और हल्लोग में इसकी स्थापना, इसकी राजधानी जो था वो हुआ करती थी। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जब हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था तब धामी का क्या स्टेटस था, तो इसको जो था वो कसुम्पटी तहसील का भाग बना लिया गया था। और उस टाइम जो महासू जिला बना था, चार जिले बने थे, उनमें से एक महासू जिला था। महासू जिले में जो था उसको मिलाया गया था, महासू जिले का ये एक भाग बना था। अभी अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास यहाँ पर क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में।
अगले क्वेश्चन में पूछा गया है when was Bhai Dona Pai Do movement an extension of civil disobedience movement launch. तो बोलते हैं कि भाई दोना पाई दो मूवमेंट जो कि एक एक्सटेंशन मानी जाती है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की, बोलते हैं ये कब लॉन्च की गई थी। तो आमतौर पर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि भाई दोना पाई दो मूवमेंट कब लॉन्च हुआ था। क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई दोना पाई दो मूवमेंट किसकी एक्सटेंशन थी, तो वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की जो था वो एक्सटेंशन थी। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, खासकर एच पी टेट वगैरह के exam में, तो वो भी आपने ध्यान रखना है। अब देखो इस कौन से ईयर में इसको लॉन्च किया गया था, तो इसको 1938-39 में जो था वो लॉन्च किया गया था। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। क्यों लॉन्च किया गया था, क्या इसका मोटिव था लॉन्च करने का? भाई दो ना पाई दो, मतलब ना ही कोई फिजिकली हेल्प जो है वो ब्रिटिशर्स को या फिर उस टाइम राजाओं को जो है वो वर्ल्ड वार टू में जो है वो देगा, और ना ही जो है वो कोई पैसा वहाँ पर दिया जाएगा। इस मूवमेंट के तहत जो था वो हिमालयन रियासती प्रजामंडल जो था, इन यहाँ के जो लोग थे उनके द्वारा ये कहा गया था कि ना ही हम अपना कोई पीपल वहाँ पर भेजेंगे, ना ही कोई मनी भेजेंगे। भाई दो ना पाई दो, मतलब कोई भाई भी नहीं अपना देगा, कोई पाई इनके पैसा भी कोई नहीं देगा। ये जो है वो इसका असली मतलब हुआ। तो इस तरह से जो था वो ये मूवमेंट जो था वो यहाँ पर चला था। हिमालयन रियासती प्रजामंडल की अगर हम बात करते हैं तो हिमालयन रियासती प्रजामंडल जो है ना ये 1938 में ऑर्गेनाइज की जाता है। 1938 में इसकी स्थापना की जाती है। इसके सेक्रेटरी पंडित पदमदेव जो है वो बनाए जाते हैं और इसी के तहत जो है वो फेमस स्लोगन दिया जाता है फिर ये भाई दो ना पाई दो, और ये मूवमेंट ही बन जाती है बाद में चलकर। और इसका मतलब आपको समझ में आ गया कि क्या था इसका मतलब, क्यों क्यों इसको जो था वो लॉन्च किया गया था, तो वो बातें भी आपने यहाँ से ध्यान रखनी है। हिमालयन रियासती प्रजामंडल के द्वारा अलावा Himalayan hill state regional council भी है। ये कब स्थापित किया गया था Himalayan hill state regional council? ये 1946 में जो था वो स्थापित किया गया था Himalayan hill state regional council. अगला क्वेश्चन देखें जी, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। बोलते हैं यहाँ पर historical building in which Shimla pact was signed. तो बोलते हैं कि हिस्टोरिकल बिल्डिंग जहाँ पर शिमला पैक्ट यानी कि शिमला समझौता जो था वो हुआ था। ये शिमला पैक्ट या फिर शिमला एग्रीमेंट 1972 में जो था वो हुआ था। 1972 में हुआ था ये, और किस किस के बीच में जो था वो हुआ था। तो ये जो था वो उस टाइम भारत भारत के जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हुआ करती थी और पाकिस्तान के जो हुआ, लीडर हुआ करते थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनके बीच में जो था वो हुआ था। कहाँ पर जो था ये हुआ था, तो शिमला के बार्न्स कोर्ट में जो था ये हुआ था। बार्न्स कोर्ट बिल्डिंग में जो था ये हुआ था, ये आपने ध्यान रखना है। ये जो बार्न्स कोर्ट बिल्डिंग है प्रेजेंट टाइम में इसका क्या स्टेटस है, तो बार्न्स कोर्ट बिल्डिंग का प्रेजेंट टाइम में स्टेटस इस तरह से है कि बार्न्स कोर्ट बिल्डिंग जो है प्रेजेंट टाइम में ऑप्शन ए बार्न्स कोर्ट ये राजभवन के रूप में जो है वो काम करती है। राजभवन यानी कि जहाँ पर गवर्नर हाउस जो है वो प्रेजेंट टाइम में है, गवर्नर जहाँ पर रहते हैं वो जो है वो बार्न्स कोर्ट बिल्डिंग जो है वो कहलाती है। और अगर हम बात करें कि गवर्नर कौन है हिमाचल प्रदेश के इस टाइम प्रेजेंट टाइम में, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो शिव प्रताप शुक्ल जी जो हैं वो गवर्नर है प्रेजेंट टाइम में हिमाचल प्रदेश के, तो उनका नाम भी आपने ध्यान रखना है।
तो ये आपको पता चल गया। अच्छा, और क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या फिर क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो आपको यहाँ से पता होने चाहिए। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्वेश्चन ये पता होने चाहिए कि ये बांस कोर्ट बिल्डिंग जो था वो कब कंस्ट्रक्ट की गई थी, तो अराउंड 1830 जो था वो इसको कंस्ट्रक्ट जो था वो किया गया था। एक क्वेश्चन आपने ये ध्यान रखना है। यहाँ पर जो है वाइस रेगल लॉज भी दिया गया है। यहाँ पर जो है वाइस रेगल लॉज को दिया गया है तो इसका पता होना चाहिए कि इसके आर्किटेक्ट जो था वो हेनरी इरविन थे और लॉर्ड डफरिन उस टाइम वाइस राय हुआ करते थे जब इसको बनाया गया था। 1880 में इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई थी, 1888 में जो था वो कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गई थी इसकी, तो वो भी ध्यान रखें। तो इन दो बिल्डिंग्स के बारे में जो है वो आपने मुख्य रूप से जो है वो ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स हैं शिमला की और क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है। आगे क्या बोलते हैं, which is the largest parliamentary constituency of Himachal Pradesh and second in India. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश की जो लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो कौन सी है। अब देखो लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी कि लोकसभा की ही ऑब्वियसली बात हो रही है यहाँ पर, वो कौन सी है। तो देखो हम बात करते हैं ना अगर लार्जेस्ट पार्लियामेंट्री यानी कि लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में, लोकसभा की लार्जेस्ट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में वो है मंडी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अभी इलेक्शन आ रहे हैं तो आपको क्या चीज़ें याद रखनी है, जो भी छोटे छोटे पॉइंट्स अभी न्यूज़पेपर में बनेंगे, कहीं पर भी बनेंगे ना, वो आपको नोट करने हैं। छोटे छोटे पॉइंट्स तो देखो हम Telegram पर भी अपडेट देते रहते हैं आपको न्यूज़पेपर कटिंग्स के माध्यम से, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। परंतु इस तरह के क्वेश्चंस जो होंगे ना वो अभी सिर्फ इलेक्शन के टाइम ही जो है वो बनेंगे और इलेक्शन के बाद वो न्यूज़ में आएंगे भी नहीं, परंतु पेपर में ही सीधे आएंगे। लगेगा कि क्वेश्चन पढ़ा है बस आंसर ही पता नहीं होगा। वैसे ही आपको ध्यान रखना है कि Mandi in term of area जो है वो सबसे बड़ा है Lok Sabha in term of Lok Sabha constituency में हिमाचल प्रदेश में, और सेकंड जो है ये कहा जाता है कि इंडिया में है। अगर हम बात करें यहाँ पर कि हिमाचल में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, तो हिमाचल में चार लोकसभा की सीटें आती हैं। एक तो मंडी हो गया, दूसरा आपके पास कांगड़ा हो गया, तीसरा हमीरपुर हो, शिमला हो गया, चौथा हमीरपुर हो गया। तो ये जो है वो चार सीटें यहाँ पर लोकसभा की आती हैं, तीन जो है वो राज्यसभा की जो है वो यहाँ पर आती हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ के। साथ ही साथ में आपको और क्या इंपॉर्टेंट बातें पता होनी चाहिए इन टर्म ऑफ एरिया। अगर हम जो हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली है, विधानसभा है, उसकी बात करें तो हमारी लाहौल स्पीति जो है वो सबसे बड़ा जो है वो यहाँ पर आता है, वो भी नोट करना है आपने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलते हैं the first building in Shimla with electrical light was. तो बोलते हैं कि शिमला की फर्स्ट बिल्डिंग जिसमें इलेक्ट्रिकल लाइट जो था वो आई थी, वो कौन सी बिल्डिंग है शिमला की जिसमें इलेक्ट्रिकल लाइट जो है वो सबसे पहले आकर जो था वो पहुँच गई थी। तो ये बिल्डिंग है, ये वाइस रेगल लॉज है। वाइस रेगल लॉज जो प्रेजेंट टाइम में जहाँ पर Indian Institute of Advance Study जो है वो स्थित है, ये वो बिल्डिंग है जो आपने ध्यान रखना है जहाँ पर सबसे पहले जो था वो लाइट जो था वो आई थी। हमने अभी इसके बारे में पढ़ा कि वाइस रेगल लॉज जो था वो 1888 में जो था वो कंस्ट्रक्ट किया गया था। 1888 में जब इसको कंस्ट्रक्ट किया गया था तब तब उस टाइम के वाइसराय जो था वो कौन हुआ करते थे, लॉर्ड डफरिन जो था वो उस टाइम वाइसराय हुआ करते थे। उनके कार्यकाल में जो था वो इसको कंस्ट्रक्ट जो था वो किया गया था। और क्या बातें जो हैं वो वाइस रेगल लॉज के बारे में आप याद रख सकते हैं। देखो वाइस रेगल लॉज में जो याद रखने लायक पॉइंट है उसमें से एक पॉइंट तो ये भी है कि वाइसराय जी जो वाइस रेगल लॉज है ना, इसके आर्किटेक्ट कौन थे? तो हेनरी इरविन इसके आर्किटेक्ट थे। पहले ये राष्ट्रपति निवास के रूप में भी हुआ था, हुआ करता था। तो 1960 में इसको Indian Institute of Advance Study को जो था वो हैंड ओवर कर दिया गया था। तब से लेकर अब तक यहाँ पर Indian Institute of Advance Study ही है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर था वाइस रेगल लॉज। अगर तैयारी कर रहे हैं पीजीटी की तो पीजीटी PAPER 1 की TEST SERIES को प्रैक्टिस करने का इससे ज़्यादा सही समय नहीं हो सकता। देखो, जब मामला नौकरी का होना तो आपको हर एक अपॉर्चुनिटी को अवेल करना चाहिए, चाहे वो कहाँ से भी हो, कहीं से भी हो और कैसी भी हो, उसको अवेल करना चाहिए। क्योंकि मसला नौकरी का है और PAPER 1 में अगर पास नहीं हुए तो PAPER 2 चेक नहीं होगा, PAPER 2 में नंबर क्लैश कर गए तो PAPER 1 के नंबर देखे जाएंगे। इतनी इंपॉर्टेंस है इस PAPER 1 की। तो इसकी TEST SERIES का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स में जो है वो दिया गया है, वहाँ से आप अवेल कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं during Mahatma Gandhi murder trial Nathuram Godse was lodged in Shimla at. तो बोलते हैं कि जब, जब बोलते हैं कि जब महात्मा गांधी केस में जो था, तो यहाँ पर देखो कहा तो ये जाता है कि डगसाई जेल में जो था वो नाथूराम गोडसे को रखा गया था, परंतु ऑप्शन में नहीं दिया गया है ना, तो ऑप्शन में जब नहीं दिया गया है तो टिल वेट करेंगे आंसर की का, आंसर की आने पर जो है उसको देखेंगे। अभी एक पुराना क्वेश्चन भी है हमारे पास पिछली वीडियो का भी, वो भी जो है वो आंसर की आने पर क्लियर करेंगे। इन क्वेश्चंस को उसी टाइम क्लियर किया जाएगा ताकि कोई डाउट ना जो है वो रह जाए। परंतु नाथूराम गोडसे का जो इन्होंने महात्मा गांधी को असैसिनेट किया था, तो इसका ट्रायल जो था वो कहाँ पर हुआ था, इसका ट्रायल आपने ध्यान रखना पीटरहॉफ में जो था वो हुआ था। पीटरहॉफ में जो था इस केस की सुनवाई जो था वो हुई थी 1948-49 में जो था ये सुनवाई हुई थी। आगे बोलते हैं present day, present day State Bank of India building was known as. तो प्रेजेंट, प्रेजेंट टाइम में बोलते हैं कि प्रेजेंट डे में जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की जो बिल्डिंग है उसको किस नाम से जाना जाता है, तो उसको जो है वो डेलजल बिल्डिंग के नाम से भी जो है वो जाना जाता है। डेलजल या फिर डेजल हाउस जो है वो उसको कहते हैं। ऑप्शन सी जो है सही आंसर है। Of captain honourable H P Dalzell का ये हुआ करता था, जहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की प्रेजेंट डे में बिल्डिंग जो है वो है। तो इतना ध्यान रखें, ये क्वेश्चन तो हमने ऐसा पढ़ भी रखा था और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अभी आपका गलत नहीं होना चाहिए अगर कोई भी exam पूछ, exam में पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है बड़ा इंटरेस्टिंग है, परंतु इसको हम डिस्कस ज़रूर करेंगे। बोलते हैं आपका नाम, बाप का नाम, कहाँ से आया है, कहाँ जाना है, were the queries used to be asked during British times at the check post located in Shimla at. तो बोलते हैं कि ये क्वेरीज पूछी जाती थी कि आपका नाम, बाप का नाम, कहाँ से आया है, कहाँ जाना है, तो ये पूछा जाता था ब्रिटिश टाइम में। चेक पोस्ट कौन सी थी शिमला की जहाँ पर ये पूछा जाता था। अब देखो ये तो आंसर इसका स्टिल हम पेंडिंग ही रखेंगे क्योंकि गलत आंसर डिस्कस करके कोई फ़ायदा नहीं है। आंसर की आने पर ये क्वेश्चन ज़रूर डिस्कस किए जाएंगे। मिशन एलाइड में जो है इन क्वेश्चंस को हम कवर भी करेंगे, तो तब तक के लिए पेंडिंग रखते हैं, परंतु क्वेश्चन बहुत अच्छा है। इस तरह के क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना बहुत ज़्यादा जो है वो exam में रहती है। अगर हम बात करें ALLIED SERVICES के exam की, तो ALLIED SERVICES की TEST SERIES भी आप जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसकी TEST SERIES का लिंक जो है वो नीचे कमेंट बॉक्स में पीजीटी PAPER 1 की TEST SERIES के साथ ही जो है वो दिया गया है, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं।
जैसे ही आप प्रैक्टिस करेंगे तो देखो एलाइड की टेस्ट शीट से आपकी और exam की भी अच्छी तैयारी हो जाएगी और ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि एक अच्छा exam है तो आप ऑब्वियसली एक अच्छी सोच लेकर ही जो है वो चल रहे हैं। TELEGRAM पर ज्वाइन कर लेना। TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके जो है वो सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर आप हमें ज्वाइन कर लें, यहाँ पर आपको हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट मिल जाती है जो exam में आपकी हेल्प करती है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patience.